Hello everyone, welcome back to my channel. This is Jayutube.
आपका स्वागत है मेरे आज के इस नए वीडियो में। आज के इस नए वीडियो में मैं लेकर आया एक और new K-pop audition tutorial for 2022 जो कि होने वाला है ग्लोबल लेवल पर और इसे ऑर्गेनाइज कर रही है PULSE9 collaboration with Arirang. इसके ऑडिशन का नाम है 2023 next idol global audition. This is the time to show your talent. इसके ऑडिशन से रिलेटेड सभी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगी, जैसे कि इसका ऑडिशन का पीरियड, ऑडिशन की क्वालिफिकेशंस, कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और कहाँ पे आपको इसका Google application form मिलने वाला है और कैसे आप उसे फिल करके अप्लाई कर सकते हैं इस 2023 के Next AIDOL Global Audition के लिए। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो मेरे चैनल पर नया है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और टैप कर दीजिए बेल आइकन पर, ताकि जब मैं कोई नया वीडियो डालूँ आपको पता चल जाए। और साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इससे ऑडिशन बना रहता है। और साथ ही मेरे 5000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करने में मदद कीजिए। और साथ ही मेरा फेसबुक पर Jayutube नाम से पेज है, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं के पॉप और बीटीएस के अपडेट्स इन्फॉर्मेशन और साथ ही रिजल्ट अनाउंसमेंट वहाँ डालती रहती हूँ। तो इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप जाके क्लिक करके मेरे Jayutube फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा। और साथ ही मैंने कुछ दिनों पहले ही मेरा इंस्टाग्राम पर पेज भी चालू किया है Jayutube नाम से, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे आप मुझे डायरेक्टली मैसेज भेज सकते हैं अपनी सभी क्यूरीज और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर लीजिएगा। इसकी लिंक भी है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी।
K-pop audition को पास करने में कुछ टिप्स एंड एडवाइसेस की जरूरत है तो ज्वाइन मेंबरशिप। मैं अपने यूट्यूब चैनल Jayutube पर आपको Kpop Audition के एडवाइसेस और टिप्स और Kpop Audition के ट्यूटोरियल्स देती हूँ। आई होप आप मेंबरशिप को ज्वाइन करें। ये मेंबरशिप ज्वाइन करके आपको काफी इंस्टेंट एक्सेस मिलेंगे जो आपको हेल्प करेंगे आपको Kpop Audition को पास करने में, ताकि आपका Kpop Idol बनने का सपना पूरा हो सके।
कुछ मल्टीपल बेनिफिट्स हैं जैसे कि loyalty badges, emojis and perks, member only chat rooms. यहाँ पर सिर्फ जो मेंबर्स होंगे जिनके पास मेंबरशिप होगी उनके लिए एक अलग से चैट रूम बनाया जाएगा जहाँ पे सभी आप लोग बात कर सकते हैं और अपनी वरीज को सॉल्व कर सकते हैं कंसल्ट करके। मेंबर ओनली लाइव चैट्स, जितने भी मेंबर्स होंगे जिनके पास मेंबरशिप होगी उनके लिए एक लाइव चैट मैं ऑर्गेनाइज करूंगी कुछ टाइम में, ताकि वो लोग अपने से बात कर सकें, सभी आप क्या फ्रेंड्स हो सकें और अपनी जो बातें हैं अपने एक दूसरे से शेयर कर सकें। पर्सनल चैट्स, इसमें आप मुझसे पर्सनली बात कर सकते हैं, अपनी वरीज और अपने जो भी आपको टिप्स चाहिए, कुछ भी ऑडिशन से रिलेटेड, ऑडिशन वीडियो से रिलेटेड सब कुछ मैं आपको बताऊंगी। इसके साथ साथ वीकली और मंथली इवैल्यूएशन सेशंस, आपके ऑडिशन वीडियो और आपके ऑडिशन के डांस, सिंगिंग और फोटोज उनके आप मुझे सेंड कर सकते हैं ताकि मैं आपको इवैल्यूएशन कर सकूँ, बता सकूँ कि वो जो आपने फोटोज और वीडियोज बनाई है वो आपके जो ऑडिशन में अप्लाई करने के लायक है या नहीं है। अर्ली एक्सेस टू वीडियोज, जो मैं वीडियोज डालती हूँ उस पर आपको अर्ली एक्सेस मिल सके ताकि आप जल्द से जल्द अप्लाई कर सके, क्योंकि आप भी जानते हैं आजकल जो ऑडिशन होते हैं उनकी जो है जो ड्यूरेशन होता है वो होता है फोर्टी एट आवर्स का। आपको जल्द से जल्द अप्लाई करना होता है क्योंकि आजकल सीट्स बहुत ही जल्दी फुल हो जाती हैं, इसलिए आपको जल्दी से जल्द पता चल सके कि किसका ऑडिशन हो रहा है, कब हो रहा है, तो वो आपको मिल सकती है एक्सेस इस पर भी। और साथ ही प्रायोरिटी टू कमेंट्स, क्योंकि जो ये भी Kpop Audition's होते हैं वो ग्लोबल लेवल पे होते हैं तो सभी लोग इसके लिए अप्लाई करते हैं, इसलिए जो मेरे पास कमेंट्स आते हैं वो भी बहुत ज़्यादा नंबर पे आते हैं, इसलिए मैं सिर्फ कुछ को ही रिप्लाई कर पाती हूँ, कुछ को नहीं रिप्लाई कर पाती हूँ। इसलिए अगर आपकी मेंबरशिप होगी तो आपके जो कमेंट्स हैं उनको मैं प्रायोरिटी दूंगी और उन्हें सबसे पहले रिप्लाई करने की कोशिश करूंगी।
आप लोगों की मेंबरशिप को ज्वाइन करने से जो सपोर्ट मुझे मिलेगा, ना कि सिर्फ आप बेनिफिट्स को रिसीव करेंगे बट आप मेरी भी मदद करेंगे, ताकि ऐसे ही मैं यूट्यूब पर वीडियोस को क्रिएट करती रहूं और आपके Kpop Audition का पास करने में और आपका Kpop Idol बनने का सपना पूरा होने में एक जरिया बन सकूं। सो Join the membership now.
किसी भी कोरियन एंटरटेनमेंट कंपनी में ऑडिशन देने से पहले आपको उस कंपनी और उसके आर्टिस्ट के बारे में पता होना चाहिए।
So who is Pulse nine? Pulse nine एक
information technology company है जो कि स्पेशलाइज करती है artificial intelligence की फील्ड में और साथ ही वो काफ़ी mobile app development भी करती है, जिसका एड्रेस है Mapo Seoul-t'ukpyolsi South Korea. अगर देखा जाए तो PULSE9 एक इस तरह की कंपनी है जो कि स्पेशलाइज करती है एआई ग्राफिक्स में और वो लोग काफ़ी अगर जो कह सकते हैं हम कि होती काफ़ी लीडिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा एआई ग्राफिक्स सर्विस को और कमर्शलाइज कर सके और आगे चल के ज़्यादा यूज़ में ला सके। अगर बात की जाए डीप रियल एआई की तो ये एक वर्चुअल पर्सन है, एक ऑटोमेशन सर्विस है जो कि क्रिएट कर रही है एक एआई गर्ल ग्रुप इटर्निटी और इसके जितने भी कंटेंट है, इसका जो प्रोडक्शन सेंटर है वो है ए आई ए फैब, जो बनाता है उसे काफ़ी ईजी ताकि वो यूज़ कर सके सभी ए आई सर्विसेज को और जितना भी ए आई कंटेंट जो बना रही है PULSE9, सारे ए आई के जो कमर्शलाइजेशन है उसको मिलाकर वो बना रहे हैं ए आई आर्ट गैलरी, जिसका नाम है ए आई ए, जो कि रिप्रेजेंट कर रही है ए आई यानी कि artificial intelligence और ह्यूमन कोलैबोरेशन के आर्ट को, यानी कि दोनों ही टेक्नोलॉजी और ह्यूमन दोनों मिलकर एक आर्ट बना रहे हैं, उसी को एक जो कंपनी है वो स्पेशलाइज करती है। कुल मिला के ये काफ़ी मॉडर्न और डिजिटल कंपनी है जो कि आपके फ्यूचर को बहुत ब्राइट कर सकती है, तो आपको एक ऑडिशन जरूर देना चाहिए। तो चलिए देर न करते हुए हम चलते हैं PULSE9 की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर उन्होंने सभी डिटेल्स दी हुई है इसके ऑडिशन से रिलेटेड। सबसे पहले आपको ये करना है कि आपको गूगल ऐप ओपन करना है, उसके बाद आपको सर्च में लिखना है PULSE9 के पॉप। जैसे आप PULSE9 के पॉप लिखेंगे तो आपके सामने फर्स्ट ऑफ ऑल ये वेबसाइट दिखेगी pulse nine dot I M web dot me. इस पर आपको क्लिक करना है क्योंकि यही है PULSE9 की ऑफिशियल वेबसाइट। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो थोड़ी देर में आपके सामने उनका ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी और जैसी वेबसाइट ओपन होगी तो देख सकते हैं आप यहाँ पे आपको सारे के ऑडिशन की डिटेल्स मिल जाएंगी, आपको सभी चीज़ दिख जाएंगी। आप ऑडिशन पीरियड कैसे अप्लाई करना है, किस तरह से आपको ऑडिशन वीडियो प्रिपेयर करना है और क्या क्या रिजल्ट अनाउंसमेंट है और क्या रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस रहेगी, सब चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं।
और जैसे ही आप पेज को नीचे रोल करेंगे तो आप PULSE9 के इन्वेस्टर्स और पार्टनर्स के नेम देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है tips Korea, Neptune, info bank, venture square, Dino lab, digital innovation और फिर ये कुछ कोरियन लैंग्वेज में लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है A W S T T A यानी कि telecommunicative technology association, NIPA, S B A, Kakao entertainment, collab Asia. उसके बाद देखिए पेज को नीचे रोल कर लेते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है ready entertainment, C planet, loud, cash tree aid, digital media buying, fame, Shin Segye. उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है उसके बाद L G, fourth creative party और वेंचर एंटरप्राइजेस। तो ये सभी हैं उनके इन्वेस्टर्स और पार्टनर्स। तो मैं वन बाय वन आपको सभी चीज़ समझाती जाती हूँ, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आप अप्लाई कर पाए इसके ऑडिशन के लिए सक्सेसफुली। तो देखिए इस Next AIDOL Global Audition में आपको शो करना होगा आपके टैलेंट और आपके charms को, और आपको अपने आप को चैलेंज करना होगा एज अ वर्चुअल क्रिएटर भी।
एक Virtual Human Production Company है ये PULSE9 और Arirang के कोलैबोरेशन के साथ, जो कि है कोरिया का इंटरनेशनल ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन, जिसने अनाउंस किया है इस Next AIDOL GLOBAL Audition को। इस ऑडिशन में पार्टिसिपेंट्स जो है अप्लाई कर पाएंगे तीन कैटेगरीज में, जो कि है डांस, सॉन्ग एंड टॉक, और पार्टिसिपेट कर पाएंगे काफ़ी मल्टीपल कैटेगरीज में एक साथ ही। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं ऑडिशन कैटेगरी ऑफ 2023 Next AIDOL GLOBAL Audition के बारे में। तो देखिए, इस Kpop Audition में जो ऑडिशन कैटेगरी रही, अगर जनरली हम देखें तो जो सभी लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं वो रहेगा डांस, सॉन्ग और टॉक। ये तीन कैटेगरी रहेगी। डांस में आपको डांस करना होगा, सॉन्ग में आपको सॉन्ग्स गाना होगा और टॉक में आपको बात करना आना चाहिए क्रिएटिवली। और फिर दूसरा आता है फॉरेन लैंग्वेज कैटेगरी, यानी कि जो फॉरेन से जो लैंग्वेज पार्टिसिपेट करेंगे, जैसे जिन्हें इंग्लिश आती है, उनके लिए भी तीनों कैटेगरी है, डांस, सॉन्ग और टॉक। आप जिस भी कैटेगरी में अच्छे हैं आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं audition schedule of 2023 Next AIDOL GLOBAL Audition के बारे में। तो देखिए, इस Kpop Audition में पार्टिसिपेट करने के लिए कुछ स्केड्यूल बनाया गया है। उस स्केड्यूल के अंदर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं एप्लीकेशन पीरियड के बारे में। एप्लीकेशन पीरियड मतलब होता है कि कब से कब तक आप इस Kpop Audition के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो, अगर आपको 2023 के इस Next AIDOL GLOBAL Audition में पार्टिसिपेट करना है तो आपको अप्लाई करना होगा ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अभी भी आपके पास पूरा एक महीना बचा हुआ है, तो आप अच्छे से अपनी तैयारी कर लीजिए और इस Kpop Audition के लिए फटाफट अप्लाई कर दीजिए। याद रखिएगा, इसकी लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022। दूसरी बात हम बात कर लेते हैं पहले राउंड के जो अनाउंसमेंट होगी, यानी कि इसका जो पहला राउंड होगा उसके अनाउंसमेंट की जाएगी मिड जनवरी, यानी कि जनवरी के मध्य में, यानी कि 15 जनवरी तक जो है इसके पहले राउंड की अनाउंसमेंट कर दी जाएगी। दूसरी बात है जो स्केड्यूल है सेकंड राउंड का और जो भी स्पेसिफिक डिटेल्स हैं वो भी अनाउंस की जाएंगी। फर्स्ट राउंड की जो होगी सबसे पहले तो डॉक्यूमेंट स्क्रीनिंग की जाएगी, यानी कि आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई किया जाएगा। उसके बाद होगा आपका सेकंड राउंड। सेकंड राउंड जो होगा वो आपका एक ऑनलाइन असेसमेंट इंटरव्यू होगा। ऑनलाइन असेसमेंट इंटरव्यू यानी कि आपका एक तरह से इंटरव्यू लिया जाएगा। वो इंटरव्यू आपका किसी भी तरीके से होता है, या तो आपके जूम एप्लीकेशन के थ्रू होगा या तो मेटावर्स एप्लीकेशन के थ्रू आपका जो है ये ऑनलाइन असेसमेंट इंटरव्यू हो सकता है। इसके बाद अगर आप वो पास कर लेते हैं तो आपका थर्ड राउंड होगा, वो होगा आपका final stage face to face interview. So basically first round जो होगा उसी में आपके डॉक्यूमेंट्स को स्क्रीन किया जाएगा कि जो पार्टिसिपेंट है वो एक्चुअल में है या नहीं है, और या जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो इस चीज़ के लिए सीरियस है या नहीं है। और सेकंड राउंड में देखा जाएगा आपको जो है ऑनलाइन ऑडिशन की तरह होगा एक तरह से ये। और तीसरा ऑडिशन जो होगा आपका वो ऑफलाइन ऑडिशन होगा, आपको फेस टू फेस इंटरव्यू देना होगा। और वही जो है ये थर्ड राउंड आपका डिसाइड करेगा कि आप बनेंगे Next AIDOL GLOBAL Audition के थ्रू या नहीं। तो ये सभी चीज़ें थी आपकी पहले, दूसरे और तीसरे राउंड के बारे में सभी डिटेल्स। और ये सभी चीज़ें आपको अगर आप इंक्वायरी करनी है तो आप कर सकते हैं।
और इंक्वायरी के लिए आपको जो उन्होंने दी हुई है hello at the rate pulse nine dot net पर आप उन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अपनी क्वेरीज को भेज सकते हैं, जो भी इंक्वायरी आपको लेनी है वो भी पूछ सकते हैं इस hello at the rate pulse nine dot net पर। तो यही थी सारी के-पॉप स्केड्यूल था इस 2023 के Next AIDOL Global Audition से रिलेटेड। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं assessment criteria of 2023 Next AIDOL Global Audition के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो सेकंड राउंड होने वाला है उसमें आपका जो है असेसमेंट क्राइटेरिया रखा जाएगा, आपका एक ऑनलाइन असेसमेंट इंटरव्यू होगा। पहला राउंड तो जब स्क्रीनिंग है तो उसमें से आपके डॉक्यूमेंट देखे जाएंगे, मेन तो आपका सेकंड राउंड है जो कि होगा आपका एक ऑनलाइन ऑडिशन। तो वो किस तरीके से होगा, उसकी एक अलग मेथड होगी, एक क्राइटेरिया होगा और उसके हिसाब से होगा। पहला तो मेथड ये है कि जजेस असेसमेंट होगा, यानी कि जजेस डिसाइड करेंगे कि आप के-पॉप आइडल बनेंगे या नहीं बनेंगे। दूसरी चीज़ है क्राइटेरिया, यूट्यूब पॉपुलैरिटी, लाइक्स और फॉलोअर्स, जजेस नॉट रिवील्ड। तो उन्होंने पहले बता दिया कि आपके जो जजेस हैं उनको रिवील नहीं किया जाएगा कि कौन जजेस है और आपको कौन मार्किंग दे रहा है, बट हाँ वो देखेंगे कि आपके यूट्यूब पे कितनी पॉपुलैरिटी है, आपके कितने जो है सब्सक्राइबर्स है और आपके वीडियोस और कितने लाइक्स मिलते हैं और कितने फॉलोवर्स हैं आपके। तीसरी चीज़ ये कि उन्होंने कहा है कि जो नंबर ऑफ पीपल वो सिलेक्ट करेंगे हर कैटेगरी से वो लोग पाँच पाँच लोगों को सिलेक्ट करेंगे। जो पहला राउंड होता है जो डॉक्यूमेंट वाला, उसमें उन्होंने बताया है कि वो हर कैटेगरी से पाँच पाँच लोगों को सिलेक्ट करेंगे, यानी कि तीन कैटेगरी है, तीनों में से पाँच पाँच यानी कि पूरे पंद्रह लोगों को वो लोग सिलेक्ट करने वाले हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं special benefits of successful candidates of 2023 Next AIDOL Global Audition. So जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने प्रोवाइड करी है उसके हिसाब से उनका कहना ये है कि जितने भी प्रोडक्शन के एक्सपेंसेस लगेंगे, जितना भी प्रोडक्शन का खर्चा आएगा, वो सब कुछ जो है सक्सेसफुल एप्लीकेंट्स को प्रोवाइड किया जाएगा। हालांकि जो वो अमाउंट है वो बताया नहीं गया है कि कितना अमाउंट दिया जाएगा, बट उनका कहना है कि जितने भी जो है सक्सेसफुल जो एप्लीकेंट्स होंगे जिन्होंने इस के-पॉप ऑडिशन को पास किया है, उनको बेनिफिट ये दिया जाएगा कि उनको प्रोडक्शन का जितना भी खर्चा आया है वो सभी जो पैसा है वो जो है सक्सेसफुल एप्लीकेंट को दिया जाएगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं how to apply for 2023 Next AIDOL Global Audition के लिए। तो देखिए इस के-पॉप ऑडिशन में आप किस तरह से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। पहला तो ये करना होगा आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना होगा, जो कि एक तरह का गूगल फॉर्म है जिसे आपको फिल करना होगा। उस पहले राउंड में आपको किस तरह से कंटेंट बनाना होगा मैं आपको बताती हूँ। आपको तीस तीस सेकंड की वीडियोस बनानी होगी हर एक कैटेगरी में जो भी आप सिलेक्ट करने वाले हैं, और वो आपका कंटेंट जो होना चाहिए वो शॉर्ट फॉर्म का होना चाहिए जो कि होता है थर्टी सेकंड का। दूसरी चीज़ आपको किन गानों पर बनाना होगा, सो उनका कहना यह है कि आपको जो है जो सॉन्ग गाना है या सॉन्ग वोकल करना है या रैप करना है वो सब कुछ आपको जो है इटर्निटी के जो है के जो ग्रुप है, इटर्निटी एक गर्ल का ग्रुप है, उसमें से आपको डिसाइड करना होगा कौन से उनके गाने पर आपको जो है परफॉर्म करना है। अगर आपको टॉक में आपने पार्टिसिपेट किया है टॉक कैटेगरी के लिए, तो आपको याद रखना है कि आप जो सेल्फ इंट्रोडक्शन बनाना होगा, सेल्फ इंट्रोडक्शन में आपको अपने बारे में बताना होगा, बचपन से लेकर अभी तक में आपके कोई स्पेशल जो है आपके डांस और इन सब चीज़ों से रिलेटेड कोई एक्सपीरियंस हो, आपने इसके पहले किसी और कंपनी में ऑडिशन दिया हो या आप किसी और कंपनी में के पॉप ट्रेनी रह चुके हो, कोई भी एक्सपीरियंस हो डांस का, किसी कॉम्पिटिशन का, तो आप अपने सेल्फ इंट्रोडक्शन में बता सकते हैं ताकि आपका इंट्रोडक्शन जो हो, सेल्फ इंट्रोडक्शन की जो आपकी वीडियो थोड़ी यूनिक बने। इसके बाद आता है हमारा डांस कैटेगरी। तो डांस कैटेगरी में आपको याद रखना है कि जिस भी गाने पे आप डांस प्रिपेयर कर रहे हैं वो गाना इटर्निटी के पॉप ग्रुप का ही हो, उनके किसी भी गाने पर आपको प्रिपेयर करना होगा, पर याद रहे वो इटर्निटी का ही सॉन्ग होना चाहिए। फिर आती है रेफरेंस। तो आप रेफरेंस के लिए एक बार उन्होंने एक यूट्यूब की जो है वीडियो की लिंक दी है, उसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर कर लेना है। उसके बाद बात बताई थी, उन्होंने कहा है कि आपको क्या करना होगा, अपलोड करनी होगी आपकी जो ये वीडियो है और आपको Google application form जो है वो आपको अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर डालना होगा और आपको जो ये लिंक दी हुई है उस लिंक पर आपको जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म है, Google application form है वो सेंड करना होगा, सबमिट करना होगा। उन्होंने ऑलरेडी लिंक आपको प्रोवाइड कर दी है और क्यूआर कोड भी दे दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये है उसका क्यूआर कोड, जिसको आप स्कैन करेंगे वैसे आपके सामने Google application form की लिंक आएगी और उस लिंक पर आपको क्लिक करना है और आपके सामने Google application form open हो जाएगा। और अगर नहीं भी हो पाता है तो कोई बात नहीं, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस गूगल फॉर्म की जो है लिंक दे दी है, जिसको क्लिक कर कर आप डायरेक्ट जो है आपके सामने Google application form open हो जाएगा इस 2023 का Next AIDOL Global Audition का। और देखिए उन्होंने बता दिया है, या तो आप क्यूआर कोड से फिल कर सकते हैं या तो जो लिंक है उससे फिल कर सकते हैं। तो इस तरह से ही आपको सबमिट करना होगा और अप्लाई करना होगा इस next Kpop idol global audition 2023 के लिए। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं eligibility requirement of 2023 next idol global audition के बारे में। तो देखिए इस के पॉप ऑडिशन पार्टिसिपेट करने के लिए उन्होंने काफ़ी एलिजिबिलिटी दी है, अगर आप उसको फुलफिल करते हैं तो ही आप इस के पॉप ऑडिशन पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उनका कहना है कि have experience with online video services such as YouTube और have content that you want to plan voluntarily, यानी कि आपको जो है ऑनलाइन वीडियो सर्विसेज देने का, बनाने का एक्सपीरियंस होना चाहिए। जैसे कि यूट्यूब पे हम वीडियोज़ को अपलोड करते हैं, लाइव लाते हैं और कंटेंट क्रिएट करते हैं, ये सब कुछ आपको खुद से करना आना चाहिए। दूसरी चीज़ ये कि आपको अपने आप को चैलेंज करना होगा एज अ वर्चुअल क्रिएटर। फिर चाहे यहाँ पे देखिए उन्होंने बताया कि रिगार्डलेस ऑफ एज, जेंडर और नेशनलिटी, यानी कि आपकी एज कितनी भी हो, फिर आप गर्ल हो या बॉय हो या फिर आप किसी भी कंट्री के क्यों ना हो, यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपका बस मन होना चाहिए इस के ऑडिशन पार्टिसिपेट करने का और आप इस ग्लोबल ऑडिशन पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तीसरी चीज़ ये, उनका कहना ये है कि आपको कम से कम हफ्ते से 3 दिन तक अपनी जो है इसके ऊपर काम करना होगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट चीज़ ये है कि आपको एज अ वर्चुअल क्रिएटर जो है कम से कम एक साल तक इसके अंदर एक्टिविटीज़ करनी होगी। और साथ ही यही कहा है कि जो भी अप्लीकेंट हैं जिन्होंने ऑलरेडी किसी कोरियन एंटरटेनमेंट कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है, फिर वो चाहे कोई भी एजेंसी क्यों ना हो, उनको उस एजेंसी का कंसेंट फॉर्म भी लाना होगा, उनसे परमिशन लेनी होगी आपको कि हाँ उन्हें पता हो आपकी एजेंसी को भी कि आप वहाँ पे तो आप ऑलरेडी काम वर्क कर ही रहे हैं, उन्हें पता होना चाहिए कि आप किसी और के साथ भी वर्क करने जा रहे हैं। तो दोनों तरफ से जो है विन विन सिचुएशन रहनी चाहिए। इसीलिए आपको याद रखना है, अगर आपने ऑलरेडी किसी कोरियन एंटरटेनमेंट कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है तो आपको उस कंपनी का कंसेंट फॉर्म लेके आना होगा, यानी कि उस कंपनी ने आपको अलाउ कर दिया है कि आप दूसरे के साथ भी काम जाके कर सकते हैं।
तो यही सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है अगर आपको 2023 के इस के पॉप के next idol global audition participate करना है तो। तो यही थी सभी इन्फॉर्मेशन इस 2023 के Next AIDOL Global Audition से रिलेटेड। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं बताऊंगी किस तरह से आप Google application form फिल कर सकते हैं, कहाँ पे आपको Google application form की लिंक मिलेगी और कैसे आपको फिल करना होगा। साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स जो आपको पता होना चाहिए इस Kpop Audition में पार्टिसिपेट करने से पहले, और क्या वो चीज़ें हैं जो आपको पास होंगी तो आपको ज़्यादा मार्किंग मिलेगी ताकि आप इस राउंड को पार कर सके, फाइनल राउंड को पार कर सके। सब कुछ मैं आपको बताऊंगी, तो उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा, उसको मैं एक दिन में अपलोड करने वाली हूँ। Hope I answered all your questions well and that's it for today's video. I make more updates related to BTS, K-pop, Kpop Audition Tutorials, Kpop Audition Tips, Life of K-pop Trainee and Idol, and Korean entertainment videos. You can check out my playlist of Kpop Audition Tutorials, Kpop Audition Tips, and also 24/7 always open ongoing auditions, and try out as many auditions as you can. And those who have queries related to video, ask me in my comment box. If you liked what you see, then make sure to click the subscription button. It will help me to grow, also encourage me to make more updates related to BTS, K-pop, Kpop Audition Tutorials, Kpop Audition Tips, Korean entertainment videos like this in the future, and also help me to complete 5000 subscribers soon. Love you all, stay safe. See you guys on my next video. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to my channel Jayutube. Bye bye.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.